Hello guys, welcome to Avishek Jha classes. तो आज हम लोग जानेंगे ऑल अबाउट इंटरनल एग्जाम्स, यानी कि बहुत सारे जो चेंजेस आए हैं इंटरनल एग्जाम्स में इस बार, उसके बारे में पूरा का पूरा डिटेल्ड कवरेज करने वाला हूं। तो ये पर्टिकुलर वीडियो पूरा एंड तक देखना, वरना तुम्हारा ही बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, यानी कि बहुत कुछ मिस कर दोगे। सो, सबसे पहला हम लोग चर्चा करने वाले हैं इंटरनल एग्जाम्स ओल्ड पैटर्न में कितना मार्क्स का पूछा जाता था और न्यू पैटर्न के हिसाब से कितना मार्क्स का पूछा जाएगा। नेक्स्ट वाला चर्चा करने वाले हैं कि इंटरनल एग्जाम्स और ट्यूटोरियल एग्जाम्स में क्या क्या फर्क है, क्या होता है इंटरनल एग्जाम्स और क्या होता है ट्यूटोरियल एग्जाम्स। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि इस बार से आपका ट्यूटोरियल एग्जाम्स होने वाला है। और अब हम लोग थर्ड बात करते हैं, who will make the paper, college और यूनिवर्सिटी, यानी कि तुम्हारा जो क्वेश्चन पेपर रहेगा, इंटरनल एग्जाम्स के जो क्वेश्चन पेपर रहेंगे वो कॉलेज बनाएगा या यूनिवर्सिटी बनाएगा। इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि इंटरनल एग्जाम्स का तुम्हारा सिलेबस क्या रहने वाला है, यानी कि कौन कौन से सिलेबस के बेसिस पे तुम्हारा इंटरनल एग्जामिनेशन होगा। इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि इंटरनल एग्जाम्स ऑफलाइन होता है या ऑनलाइन होता है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे एम सी क्यू होगा या नॉन एम सी क्यू होगा। और सबसे आखिर में हम लोग बात करेंगे कि कौन से लैंग्वेजेस में इंटरनल एग्जाम्स होता है, यानी कि हिंदी में होता है, बंगाली में होता है, इंग्लिश में होता है, कौन से लैंग्वेजेस में तुमको इंटरनल एग्जाम्स देने मिलेंगे। तो ये सब सारे के सारे चीज एकदम डिटेल्ड वे में कवर करने वाला हूं। वीडियो को आखिर तक देखना, चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक पक्का से करो। सबसे बड़ी बात कि बीकॉम सेमेस्टर वन के फ्री क्लासेस चल रही है, जहां पे सारे के सारे सब्जेक्ट एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मैं पढ़ा रहा हूं। उसको कैसे ज्वाइन करें, उसको ज्वाइन करने के लिए बस तुमको सिक्स स्टेप्स को फॉलो करना है। वो छह स्टेप्स तुमको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में। फटाफट से वो छह स्टेप्स को फॉलो करो और ज्वाइन हो जाओ हमारे बीकॉम सेमेस्टर वन के फ्री बैच में, जहां पे सारे के सारे सब्जेक्ट एकदम फ्री में पढ़ाते हैं हम। तो आइए ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए हम लोग सबसे पहला टॉपिक से आगे बढ़ते हैं। इंटरनल एग्जाम्स ओल्ड पैटर्न कितना मार्क्स का हुआ करता था और न्यू सिलेबस के हिसाब से क्या क्या चेंजेस हुए हैं और न्यू सिलेबस में कितना मार्क्स का पूछा जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इंटरनल एग्जाम्स पुराने जमाने में, यानी कि ओल्ड पैटर्न जब सी बी सी एस चलती थी तब ये दस मार्क्स का हुआ करता था। अब जो न्यू सिलेबस आया है, यानी कि इस साल जो न्यू सिलेबस आया है, अब से आपका इंटरनल एग्जाम्स पच्चीस मार्क्स का हो जाएगा। दोस्तों पहले तो सिर्फ दस मार्क्स का इंटरनल हुआ करता था।
तो अब से आप लोगों को इंटरनल एग्जाम्स पे ज्यादा फोकस करना है, because आप लोग देख ही सकते हैं पच्चीस मार्क्स का पूछा जाएगा, यानी कि कितना ज्यादा इंपैक्टफुल हो गया आपका सब्जेक्ट, है कि नहीं। आइए ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए हम लोग अपने सेकंड टॉपिक के ऊपर आगे बढ़ते हैं। Number two, internal exams versus tutorial exams. क्या फर्क है इंटरनल एग्जाम्स और ट्यूटोरियल एग्जाम्स में? सच्चाई अगर बात बता दूं कि इंटरनल एग्जाम्स और ट्यूटोरियल एग्जाम्स में कोई भी फर्क नहीं है, बस कहने का अंदाज है, अलग अलग अंदाज से लोग कहते हैं इसको, लेकिन इंटरनल एग्जाम्स और ट्यूटोरियल एग्जाम्स में कोई भी फर्क नहीं है, ये, मतलब ये दोनों ही सेम है, ठीक है। और लेकिन इंटरनल एग्जाम्स और प्रैक्टिकल एग्जाम्स में बहुत ज्यादा फर्क है। प्रैक्टिकल एग्जाम्स मतलब हो गया कि मैं वो चीज प्रैक्टिकली जाके टेस्ट दे रहा हूं, यानी कि कंप्यूटर और लैब के सामने अगर मैं वो चीज प्रैक्टिकली करके दिखा रहा हूं टीचर्स को, तो उसको बोलते हैं प्रैक्टिकल एग्जाम्स। लेकिन इंटरनल एग्जाम्स आपका रिटन रहता है नॉर्मली, ठीक है। तो इंटरनल एग्जाम्स और प्रैक्टिकल एग्जाम्स में तो फर्क है, लेकिन इंटरनल एग्जाम्स और ट्यूटोरियल एग्जाम्स में कोई भी फर्क नहीं है, दोनों सेम है, है ना। इसके बाद हम लोग बात करते हैं who will make the paper, college और यूनिवर्सिटी। कौन आपका क्वेश्चन पेपर बनाएगा, कॉलेज बनाएगा या यूनिवर्सिटी बनाएगा? तो दोस्तों मैं बता दूं कि आपका जो क्वेश्चन पेपर रहेगा वो आपके कॉलेज बनाएंगे। जो भी कॉलेज में आप पढ़ते हैं वही कॉलेज आपका पेपर बनाएगा। मार्क्स भी वही लोग तय करेंगे कि कौन से मार्क्स कौन से फॉर्मेट में उनको पेपर बनाना है, ठीक है। तो सब कुछ वही तय करेंगे। तो ये आपके पूरे के पूरे कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि कैसा पेपर बनेगा, ठीक है। इसमें यूनिवर्सिटी का कोई भी हाथ नहीं है। अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं कि इंटरनल एग्जाम्स का सिलेबस क्या रहने वाला है, आपका किस बेसिस पे आपका एग्जाम लिया जाएगा, कौन से सिलेबस के बेसिस पे आपका एग्जाम लिया जाएगा। तो दोस्तों मैं बता दूं कि ये भी फुल आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड है, ये आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका कॉलेज कितना सिलेबस का इंटरनल एग्जाम्स लेना चाहता है। यानी कि अगर कॉलेज का सिलेबस पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा एक दो महीना पहले, एग्जाम के एक दो महीना पहले अगर कॉलेज का पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तो वो फुल सिलेबस का ही टेस्ट ले सकता है। लेकिन अगर कॉलेज आपका बहुत ज्यादा दयावान रहा या कॉलेज आपका मीडियम लेवल का रहा तो वो नॉर्मली फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट का सिलेबस से आपका इंटरनल एग्जाम्स ले सकता है। और वो भी बहुत इजी इजी क्वेश्चंस बनाएंगे, वो भी वही सारे टीचर सजेस्ट कर देंगे कि कौन कौन से क्वेश्चंस आने वाले हैं, कौन कौन से क्वेश्चंस नहीं आने वाले हैं। तो ये पूरा प्रॉपरली उनके ऊपर डिपेंड करता है कि आपके इंटरनल एग्जाम्स किस वे में होगा, फुल सिलेबस का होगा या हाफ सिलेबस का होगा, आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है।
नेक्स्ट मुद्दा पर चलते हैं कि college exams, college internal exams जो होते हैं वो ऑफलाइन होते हैं या ऑनलाइन होते हैं। तो दोस्तों मैं बता दूं कि बहुत सारे कॉलेज तो इसको ऑफलाइन कंडक्ट कराते हैं, लेकिन बहुत सारे कॉलेज ऐसे भी हैं कि ऑनलाइन ही ले लेते हैं इसको, because internal exams तो बहुत इजी सा रहता है। इंटरनल एग्जाम्स में ज्यादा चाप लेने का है ही नहीं। जो सजेस्ट किए हुए हैं सारे के सारे प्रोफेसर्स, जो क्लास में कराए हैं सारे के सारे प्रोफेसर्स, वही एग्जाम्स में आ जाता है और वही एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है। तो इंटरनल एग्जाम्स कभी भी टफ नहीं रहता। सबसे पहला तो मैं बात करूं कि ऑफलाइन होता है या ऑनलाइन, तो दोस्तों बहुत सारे कॉलेजेस में ऑफलाइन भी होते हैं और बहुत सारे कॉलेजेस में ऑनलाइन भी ले लिया जाता है, डिपेंड करता है आपका कॉलेज के ऊपर। नेक्स्ट बात करेंगे internal exams M C Q format में होगा या नॉन एमसीक्यू फॉर्मेट में होगा। ये देखो मैं गारंटी तो नहीं ले सकता, लेकिन निन्यानवे परसेंट कॉलेज एमसीक्यू फॉर्मेट में लेता है इंटरनल। एनी how आपका निन्यानवे परसेंट कॉलेज एमसीक्यू फॉर्मेट में लेने का कोशिश करेगा इंटरनल, लेकिन वही वन परसेंट या टू परसेंट कॉलेज ऐसा रहेगा जो बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट लेवल का कॉलेज है, वो नॉन एमसीक्यू लेने का कोशिश करेगा। ठीक है, तो, तो ये भी आपके कॉलेजेस के ऊपर डिपेंड है, लेकिन एमसीक्यू होने के ज्यादा चांसेस रहते हैं इंटरनल एग्जाम्स के। सबसे आखिर में हम लोग बात करेंगे कि कौन से लैंग्वेज में इंटरनल एग्जाम्स का पेपर बनता है और कौन से लैंग्वेज में आपको आंसर देना होता है। तो दोस्तों इंटरनल एग्जाम्स का पेपर भी आपके कॉलेजेस के ऊपर डिपेंड है। बहुत सारे कॉलेजेस सिर्फ इंग्लिश में पेपर बनाते हैं, लेकिन बहुत सारे कॉलेज इंग्लिश और मतलब ये बंगाली में पेपर बनाते हैं। ठीक है, लेकिन आप लोग आंसर चाहे इंग्लिश में भी दे सकते हो और बंगाली में भी दे सकते हो, ये आपके चॉइस के ऊपर डिपेंड है। जी हाँ दोस्तों, चाहे आप इंग्लिश में भी दे सकते हो, चाहे आप बंगाली में भी दे सकते हो, ये आपके चॉइस के ऊपर डिपेंड है, आप जो चाहो वही होगा। हिंदी नहीं है, हिंदी में आप लोग अपना आंसर नहीं लिख सकते, सिर्फ इंग्लिश या तो बंगाली। ठीक है दोस्तों, तो यही सारे थे इंटरनल एग्जाम्स के बारे में पूरे के पूरे डिटेल्ड चर्चा। I hope आपको ये पर्टिकुलर वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आया होगा। अगर अभी भी बीकॉम सेमेस्टर वन के फ्री बैच में ज्वाइन नहीं हुए हो तो फटाफट से ज्वाइन हो जाओ और चैनल को प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए ताकि हम ऐसे ऐसे वीडियोस रेगुलरली लाता रहे। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।